आज हम यहाँ पे पूर्वी चंपारण के Kesaria स्थित Buddha Stupa के पास हैं, जिसे पूर्व में बेंग का किला, बेंग राजा का किला माना जाता था, लेकिन ये उत्खनन के बाद पता चला कि ये एक Buddha Stupa है और आप इसको पीछे देख सकते हैं कि ये कितनी भव्य है और ऐसा अनुमान है कि ये विश्व का सबसे बड़ा स्तूप होगा। अभी इसकी पहली खुदाई 1998 में शुरू हुई थी और 2018 में भी इसकी खुदाई दूसरी बार शुरू की गई। इसमें बौद्ध के कई मूर्तियां, खंडित मूर्तियां हैं जो आप देख सकते हैं और ऐसी मान, माना जा रहा, माना जाता है कि वैशाली के रास्ते में उन्होंने बौद्ध यहाँ रुके थे, उनके शिष्य यहाँ रुके थे और ये स्तूप जो है वो शुंग दो भागों में मानी जा रही है कि बनी हुई है, शुंग कुषाण पीरियड में और दूसरी गुप्ता पीरियड में। लेकिन यहाँ पे रख रखाव के चलते इसकी स्थिति क्या है ये आप देख सकते हैं, जो कि एक सुंदर पर्यटक के रूप में विकसित हो सकता है। कई विश्व, विश्व के सैलानी जो कि बौद्ध देशों से आते हैं, उनके लिए ये अत्यधिक आकर्षक पर्यटक का केंद्र हो सकता है। लेकिन यहाँ पर न ही सरकार का कोई ध्यान है, न ही राज्य सरकार का कोई ध्यान है और आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने भी इसकी एक तीसरी यहाँ पे खनन करना चाहिए था, जिससे कि यहाँ पे और पता चल सके। लाइटिंग का भी व्यवस्था करना चाहिए था, लाइट एंड साउंड का व्यवस्था करना चाहिए था और जो एक सुंदर पर्यटक रूप में विकसित होता और इसके पर्यटन के विकास के साथ साथ इस क्षेत्र का इकोनॉमी और कॉमर्स भी जुड़ा होता। अतः हम आग्रह करते हैं सरकार से, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से और राज्य सरकार से कि इस क्षेत्र का पर्यटक के रूप में उचित व्यवस्था किया जाए और विकास किया जाए। ये Kesaria स्तूप का पार्श्व भाग है, जिसे आप देख सकते हैं कि सरकार इस पे किस स्तर तक ध्यान दे रही है। चारों तरफ आप जंगल और गाछ वृक्ष को देख रहे हैं। अगर सरकार चाहे तो इसे एक अच्छे पर्यटक रूप स्थल के रूप में विकसित कर सकती है, जिससे यहाँ रोज के रहने वाले लोगों को भी पूर्णतः रोजगार मिलने मिलेगा और ये आर्थिक स्थिति का यहाँ के लोगों का रहने वाले को आर्थिक स्थिति में भी के विकास में भी मदद मिलेगी।